दोस्तों, ये तैयारा जो है वो एसा रडार से लैस है, यानी कि ये पाकिस्तान में रहते हुए भारत का चप्पा चप्पा देख सकता है और चार सौ किलोमीटर रेंज वाली पी एल पंद्रह मिसाइल की रहनुमाई भी कर सकता है। दोस्तों, ये बात आपको बता दें कि जो पी एल पंद्रह मिसाइल की रेंज है वो किसी भी हिंदुस्तानी मिसाइल से ज़्यादा है। एक बार पी एल पंद्रह लॉन्च हो जाए तो राफेल को भागने के लिए जगह नहीं मिलेगी।
नमस्कार दोस्तों, मैं नितिन आप सबका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल let's first में। इस वीडियो से मैं किसी को नीचे नहीं दिखाना चाहता, सिंपली इस वीडियो से मैं दी गई गलत इन्फॉर्मेशन का जवाब देना चाहता हूं। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। जिसे ये पागल बंदा आयरन ब्रदर कहता है, उसी ब्रदर ने धोखा देकर चार सौ किलोमीटर रेंज वाली मिसाइल की जगह पर केवल एक सौ पैंतालीस किलोमीटर की रेंज वाली मिसाइल दे दी। इतना हो गया और पाकिस्तान सिर्फ देखते रह गया। वहीं पर फिलहाल अस्त्रा एम के वन जिसकी रेंज एक सौ दस किलोमीटर है, वो भारत की सबसे दूरी तक मार करने वाली एयर टू एयर मिसाइल है। पर पाकिस्तानियों की ये खुशी ज़्यादा दिन तक नहीं रहेगी, क्योंकि अस्त्रा एम के टू जिसकी रेंज एक सौ साठ किलोमीटर है, इस मिसाइल का trial S U thirty M K I के साथ चल रहा है। जल्द ही पाकिस्तानी airforce को अस्त्रा एम के टू के नाम से एक और बुरी खबर मिलेगी।
हमारे J ten c तैयारे में हमारे आयरन बिरादर का खुद का इंजन है जो कि रूसी इंजन से ज़्यादा एडवांस और ताकतवर है। दोस्तों, ये तैयारा वही मॉडल है जिसे हमारे आयरन बिरादर की फिजाइया द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन मैं इस बात की ज़मानत दे सकता हूँ कि ये चीनी वर्जन से कदरे ज़्यादा जदीद नहीं है।
जैसे ही पाकिस्तानी airforce को चाइना ने चार सौ किलोमीटर रेंज वाली पी एल फिफ्टीन के नाम पर केवल एक सौ पैंतालीस किलोमीटर रेंज वाली मिसाइल दे दी, फिर से पाकिस्तानी airforce को J ten C fighter jet के जगह पर उसका कमज़ोर variant J ten C E variant को पाकिस्तानी airforce को चेप दिया और पाकिस्तानी यूट्यूबर केवल जमानत ही देते रह गए और चाइना दो नंबर का माल पाकिस्तानी airforce को देकर चलता बना।
उनका लड़ाका तैयारा तेजूलाल दुनिया का सबसे बेहतरीन लड़ाका तैयारा है और हमारा जे टेन बेकार है। भारतीयों ने हमेशा पाकिस्तान के लड़ाके तैयारे को कम समझा। खासतौर पर ये पाकिस्तान के Jf seventeen तैयारे के बारे में ये कहते हैं कि ये एक नाकाम एयरक्राफ्ट है। हालांकि जिसे ये नाकाम कहते हैं, ज़्यादा नहीं तो कम से कम दुनिया के तीन ममालिक अपने फिजाइया में इसे शामिल कर चुके हैं, जबकि लाख कोशिशों के बावजूद इनका Tejas किसी भी मुल्क की तवालिया अभी तक हासिल नहीं कर पाया है। Jf seventeen अकेले ही हिंदुस्तानी फिजाइया को संभालने की सलाहियत रखता है।
बात करें Tejas की तो दुनिया का सबसे अच्छा फाइटर जेट तो मैं इसे नहीं कह सकता, पर इतना कह सकता हूँ कि Tejas पाकिस्तान के Jf seventeen लफंडर से हर मामले में अच्छा है। कंपैरिजन करें तो हमारे Tejas की फ्यूल कैपेसिटी दो हज़ार चार सौ पचास आठ किलोग्राम है, वहीं पर जे Jf seventeen की केवल two thousand four hundred forty nine kilogram. Tejas five thousand three hundred kilogram का पेलोड लेके जा सकता है, वहीं पर Jf seventeen केवल three thousand seven hundred kilogram का पेलोड ही ले जा सकता है। Tejas में लगा engine F four zero four eighty five kilo newton का थ्रस्ट प्रोड्यूस करता है, साथ ही ये फेडेक्स कंट्रोल से भी लैस है। वहीं Jf seventeen का इंजन केवल eighty four kilo newton thrust ही प्रोड्यूस कर सकता है। रेंज की बात करें तो Tejas fighter jet की रेंज one thousand eight hundred fifty kilometre है, वहीं पर Jf seventeen की रेंज केवल one thousand two hundred kilometre है। स्पीड की बात करें तो भारतीय Tejas इसमें भी आगे है। हमारे Tejas की speed one thousand nine hundred eighty kilometre per hour है, वहीं पर Jf seventeen की स्पीड केवल one thousand nine hundred ten kilometre per hour है। और ना ही Jf seventeen में भारतीय Tejas की तरह मिड एयर रिफ्यूलिंग प्रॉप है। यही कारण है कि हम Tejas को Jf seventeen से काफ़ी बेस्ट बताते हैं। और अगर आपका Jf seventeen लफंडर सच में ही इतना अच्छा फाइटर जेट है तो जिस दिन Indian airforce के मिराज टू थाउजेंड ने पाकिस्तान में घुसकर बॉम्ब गिराए, उस दिन ये फाइटर जेट कहाँ पर सोए हुए थे? उससे अगले दिन भी एफ सिक्सटीन को ही आगे कर दिया। अगर आपका लफंडर सच में ही इतना रिलायबल है तो क्यों इतनी बार क्रैश हो चुका है? बात करें Jf seventeen के ऑपरेटर की तो नाइजीरिया भी आपके Jf seventeen लफंडर को लेकर पछता रहा है। नाइजीरियन airforce तीन के नंबर में Jf seventeen को ऑपरेट करती है, पर जब नाइजीरियन airforce ने Jf seventeen से एक ड्रोन को ट्रैक करना चाहा तो ये उसमें फेल रहा। ऐसी करने की कोशिश दो बार की गई और दोनों बार ये ड्रोन तक को ट्रैक नहीं कर पाया। तो ये बताता है कि आपका जो Jf seventeen लफंडर है वो कितना अच्छा है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल let's first को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।